प्रिय बच्चों, मैं आशा करता हूँ कि आप अपने अपने घरों में ठीक ठाक होंगे। बच्चों, आप बड़ी बेसब्री से हमारी इस वीडियो का इंतज़ार कर रहे होंगे। मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके चेहरे पर एक बहुत बड़ी मुस्कान होगी। बच्चों, आज हम कक्षा सातवीं के विषय सामाजिक विज्ञान के पहले पाठ को पढ़ेंगे, जिसका नाम है समानता। बच्चों, समानता लोकतंत्र में अहम भूमिका निभाती है। भारत का संविधान समस्त नागरिकों को समानता के लिए आश्वस्त करता है। इसके बावजूद लोगों का रोजमर्रा का जीवन समानता से कोसों दूर है। बच्चों, इस पाठ में हम पढ़ेंगे कि विभिन्न समुदायों द्वारा आज भी कई प्रकार से असमानता का जो व्यवहार किया जाता है और अनुभव किया जाता है, उसके माध्यम से समानता की ज़रूरत को इस पाठ में उभारा जाएगा। इस पाठ में हम पढ़ेंगे कि कांता, ओम प्रकाश वाल्मीकि और अंसारी दंपत्ति कैसे अलग-अलग तरह से असमानता का अनुभव करते हैं। बच्चों, इस अध्याय में हम संक्षिप्त रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका में असमानता के मुद्दे को भी देखते हैं और यह स्पष्ट कर रहे हैं कि असमानता एक विश्वव्यापी मुद्दा है और कई लोकतांत्रिक देशों में देखने को मिलता है। बच्चों, भारत एक लोकतांत्रिक देश है। कक्षा छठी की पुस्तक में आपने लोकतंत्र में सरकार के मुख्य तत्वों के बारे में पढ़ा था, जैसे लोगों की भागीदारी, संघर्षों का शांतिपूर्ण समाधान, समानता और न्याय। समानता लोकतंत्र की मुख्य विशेषता है और इसकी कार्य प्रणाली के सभी पहलुओं को प्रभावित करती है। इस अध्याय में आप समानता के बारे में और अधिक जानेंगे कि यह क्या है, समानता लोकतंत्र के लिए आवश्यक क्यों है और भारत में सब समान हैं या नहीं। इसकी चर्चा हम कांता की कहानी से आरंभ करते हैं। बच्चों, चुनाव के दिन कांता और उसकी दोस्त सुजाता वोट डालने के लिए अपनी अपनी बारी का इंतजार कर रही हैं। उसी वक्त कांता बोलती है, कितनी अच्छी बात है सुजाता कि हम सब अपने देश के समान नागरिक के रूप में वोट डाल सकते हैं। सुजाता, जैन साहब भी हमारे साथ इसी लाइन में खड़े हैं। बच्चों, जैन साहब यहाँ पर कांता के मालिक हैं, जहाँ पर वह काम करने जाती है। कांता वोट डालते वक्त कहती है कि मैं तो उसे वोट दूंगी जिसने हमारे मोहल्ले में पानी की पाइप लगाने का वादा किया है। वोट डालने के बाद कांता को जैन साहब कहते हैं कि घर पर काम करने आ जाना। रास्ते में जाते वक्त कांता सुजाता को कहती है कि गुड़िया बुखार में पड़ी है, उसे अस्पताल लेकर जाना है, पर पहले साहब के घर का काम करके आऊंगी और उनसे कुछ पैसे उधार ले आऊंगी। बच्चों, कांता की बस्ती में कभी साफ सफाई नहीं होती है। इसकी वजह से उसकी बेटी गुड़िया बीमार रहती है। कांता की मालकिन पैसे उधार देती है, पर वह कहती है कि पहले से पैसे मांगने की आदत मत बनाना। बच्चों, जब कांता अपनी बेटी को अस्पताल लेकर जाती है तो उसे काफी लंबी लाइन में खड़ा होना पड़ता है। वह सोचती है, जैन मैडम और जैन साहब वोट डालने के लिए लाइन में खड़े तो होते हैं, पर अपने बच्चों के इलाज के लिए उन्हें लाइन में नहीं लगना पड़ता है।
बच्चों, कहानी का प्रारंभ कांता के वोट देने की लाइन में खड़े होने से होता है। आपने अपनी पुस्तक में दिए गए चित्र में देखा होगा, जो कांता के साथ लाइन में खड़े हैं, उसमें कांता अपने मालिक अशोक जैन को पहचान लेती है और अपने पड़ोसी छोटे लाल को भी। बच्चों, भारत जैसे एक लोकतांत्रिक देश में सब वयस्कों को मत देने का अधिकार है, चाहे उनका धर्म कोई भी हो, शिक्षा का स्तर या जाति कुछ भी हो, वे गरीब हो या अमीर हो। इसे ही सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है और यह सभी लोकतंत्रों का आवश्यक पहलू है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का विचार समानता के विचार पर आधारित है, क्योंकि यह घोषित करता है कि
देश का हर वयस्क।
स्त्री पुरुष चाहे उसका आर्थिक स्तर या जाति कुछ भी क्यों ना हो,
वह एक वोट का हकदार है।
कांता वोट देने के लिए बहुत उत्सुक है और यह देखकर बहुत खुश है कि वह अन्य सब के बराबर है, क्योंकि उन सब के पास भी एक ही वोट है। जैसे जैसे दिन बीतता जाता है, कांता के मन में समानता के वास्तविक अर्थ के बारे में शंका होने लगती है। बच्चों, आपने चित्र में देखा होगा कि कांता एक झोंपड़पट्टी में रहती है और उसके घर के पीछे एक नाला है। उसकी बेटी बीमार है, परंतु वह अपने काम से एक दिन की भी छुट्टी नहीं ले सकती, क्योंकि उसे अपने मालिक से बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाने के लिए पैसे उधार लेने हैं। घरेलू कामों की नौकरी उसे थका देती है और
अंततः उसके दिन की समाप्ति फिर लंबी लाइन में खड़े होकर होती है।
सरकारी अस्पताल के सामने लगी यह लाइन उस लाइन से भिन्न है जिसमें वह सुबह लगी थी, क्योंकि इस लाइन में खड़े अधिकांश लोग गरीब हैं। बच्चों, कांता उन बहुत से लोगों में से एक है जो भारतीय लोकतंत्र में रहते हैं और जिन्हें मत अधिकार प्राप्त है, लेकिन जिनका दैनिक जीवन और कार्य करने की स्थितियां समानता से बहुत दूर है। निर्धन होने के अतिरिक्त भारत में लोगों को अन्य अनेक कारणों से भी असमानता का सामना करना पड़ता है।
अब हम दो कहानियों को पढ़ेंगे और समझेंगे। यह दोनों ही वास्तविक घटनाओं पर आधारित हैं और भारत में होने वाली विभिन्न प्रकार की पर प्रकाश डालती हैं।
असमानताओं
भारत में सामान्यतः प्रचलित असमानता में से एक है।
जातिगत व्यवस्था।
यदि आप ग्रामीण भारत में रहते हैं तो जातिगत पहचान का अनुभव शायद बहुत छोटी आयु में ही हो जाता है। यदि आप भारत के शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो शायद यह सोचेंगे कि लोग अब जात पात में विश्वास नहीं करते, परंतु जरा एक प्रमुख समाचार पत्र के वैवाहिक विज्ञापन के कॉलम को देखिए तो आप पाएँगे कि उच्च शिक्षा प्राप्त शहरी भारतीयों के दिमाग में भी जाति कितनी महत्वपूर्ण है। आपकी पुस्तक में वैवाहिक विज्ञापनों में जाति की सूचना देने वाले कुछ अंश दर्शाए गए हैं। इनमें आप देख सकते हैं कि किस तरह उच्च शिक्षा पाने वालों के दिमाग में भी जाति कितनी महत्वपूर्ण होती है। कहानी के ऊपर आते हैं। कहानी में स्कूल जाने वाला एक दलित बच्चा है। बच्चों, दलित एक ऐसा शब्द है जो निचली कही जाने वाली जाति के लोग स्वयं को संबोधित करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। दलित का अर्थ होता है कुचला हुआ या टूटा हुआ, और इस शब्द का इस्तेमाल करके दलित यह संकेत करते हैं कि पहले भी उनके साथ बहुत भेदभाव होता था और आज भी हो रहा है। ओम प्रकाश वाल्मीकि एक प्रसिद्ध दलित लेखक हैं और अपनी आत्मकथा जूठन में वे लिखते हैं, स्कूल में दूसरों से दूर बैठना पड़ता था, वह भी जमीन पर। अपने बैठने की जगह तक आते आते चटाई छोटी पड़ जाती थी। कभी कभी तो एक कदम पीछे दरवाजे के पास बैठना पड़ता था, जहाँ से बोर्ड पर लिखे अक्षर धुंधले दिखते थे। कभी कभी बिना कारण पिटाई भी कर देते थे। जब वे कक्षा चार में थे, प्रधानाध्यापक ने ओम प्रकाश से स्कूल और खेल के मैदान में झाड़ू लगाने को कहा। वे लिखते हैं, लंबा चौड़ा मैदान मेरे वजूद से कई गुना बड़ा था, जिसे साफ करने से मेरी कमर दर्द करने लगी थी।
मुँह के भीतर धूल घुस गई थी। मेरी कक्षा में बाकी बच्चे पढ़ रहे थे और मैं झाड़ू लगा रहा था। हेडमास्टर अपने कमरे में बैठे थे, लेकिन निगाह मुझ पर टिकी थी। पानी पीने तक की इजाज़त नहीं थी और पूरा दिन मैं झाड़ू लगाता रहा। स्कूल के कमरों की खिड़की दरवाजों से मास्टर और लड़कों की आँखें छिपकर तमाशा देख रही थी। ओम प्रकाश से अगले दो दिनों तक स्कूल और खेल के मैदान में झाड़ू लगवाई जाती रही और यह क्रम तभी रुका जब उधर से गुजरते हुए उसके पिता ने अपने बेटे को झाड़ू लगाते देखा। उन्होंने शिक्षकों का साहसपूर्वक सामना किया और ओम प्रकाश का हाथ पकड़कर स्कूल से बाहर जाते हुए ऊँचे स्वर में सबको सुनाते हुए कहा, मास्टर हो, इसलिए जा रहा हूँ, पर इतना याद रखिए, मास्टर यह यहीं पढ़ेगा और इसी मदरसे में पढ़ेगा और यह ही नहीं, इसके बाद और भी आएँगे पढ़ने के लिए। बच्चों, दूसरी कहानी एक ऐसी घटना पर आधारित है जो भारत के एक बड़े शहर में घटी और देश के अधिकांश भागों में ऐसा होना एक सामान्य बात है। यह कहानी श्री और श्रीमती अंसारी की है, जो शहर में किराए पर एक मकान लेना चाहते थे। वे पैसे वाले थे, इसलिए किराए की कोई समस्या नहीं थी। वे मकान ढूँढने में मदद लेने के लिए एक प्रॉपर्टी डीलर के पास गए। डीलर ने उन्हें बताया कि वह कई खाली मकानों के बारे में जानता है जो किराए पर मिल सकते हैं। पहला मकान देखने गए अंसारी दंपत्ति को मकान बहुत अच्छा लगा और उन्होंने मकान लेने का निर्णय कर लिया। जब मकान मालकिन ने उनके नाम सुने तो बहाने बनाने लगी कि वह मांसाहारी लोगों को मकान नहीं दे सकती। प्रॉपर्टी डीलर ने उनसे कहा,
क्या वे अपना नाम बदल कर श्री और श्रीमती कुमार रखना चाहेंगे?
वे ऐसा करने को इच्छुक नहीं थे। उन्होंने कुछ और मकान देखने का निश्चय किया। अंत में लगभग एक महीने के बाद एक मकान मालकिन मिली जो किराए पर मकान देने को तैयार थी।
बच्चों, अब तक आप यह समझ गए होंगे कि
कुछ लोगों के साथ असमानता का व्यवहार।
बस इस कारण होता है कि उनका जन्म किस जाति, लिंग या धर्म में हुआ और वह उच्च वर्ग के हैं या मध्यम या निम्न वर्ग के।
ओम प्रकाश वाल्मीकि और अंसारी दंपत्ति के साथ असमानता का व्यवहार।
जातिगत और धर्मगत कारणों से हुआ। बच्चों, जब लोगों के साथ असमानता का व्यवहार होता है तो उनके सम्मान को ठेस पहुंचती है। ओम प्रकाश वाल्मीकि तथा अंसारी दंपत्ति के साथ किए गए व्यवहार के कारण उनकी गरिमा को ठेस पहुंची। ओम प्रकाश वाल्मीकि को उनकी जाति के कारण
स्कूल में झाड़ू लगवाकर।
शिक्षकों और छात्रों ने उनके सम्मान को बुरी तरह आहत किया और उन्हें यह महसूस कराया कि वह विद्यालय के अन्य छात्रों के समान नहीं है। उस समय बच्चा होने के कारण ओम प्रकाश वाल्मीकि स्वयं इस बारे में अधिक कुछ नहीं कर सके, किंतु उनके पिता ने अपने बेटे को झाड़ू लगाते देखा तो उन्हें इस असमान व्यवहार पर क्रोध आया और उन्होंने शिक्षकों के समक्ष विरोध प्रकट किया। जब लोगों ने अंसारी दंपत्ति को अपना मकान किराए पर देने से इनकार कर दिया, तब उनके सम्मान को भी चोट पहुंची। फिर जब प्रॉपर्टी डीलर ने उन्हें नाम बदलने का सुझाव दिया, तब उनके आत्मसम्मान ने उन्हें ऐसा करने से रोक दिया।
और उन्होंने उस सुझाव को ठुकरा दिया।
बच्चों, ओम प्रकाश और अंसारी दंपत्ति के साथ ऐसा व्यवहार नहीं होना चाहिए था। वे भी उसी सम्मान और उसी गरिमा के हकदार थे जो अन्य किसी व्यक्ति को मिलना चाहिए। आपकी पुस्तक में दिए गए चित्र में 1975 में बनी फ़िल्म दीवार के दृश्य दिखाए गए हैं। दीवार फ़िल्म 1975 में बनी थी। उसमें दिखाया जाता है कि जूते पॉलिश करने वाला एक लड़का फेंक कर दिए गए पैसे को उठाने से इनकार कर देता है। वह मानता है कि उसके काम की भी गरिमा है और उसे उसका भुगतान आदर के साथ किया जाना चाहिए। बच्चों, अब हम पढ़ेंगे भारतीय लोकतंत्र में समानता।
भारतीय संविधान सभी व्यक्तियों को समान मानता है। इसका अर्थ है कि देश के व्यक्ति, चाहे वह पुरुष हो या स्त्री, किसी भी जाति से संबंधित हो, धार्मिक, शैक्षणिक और आर्थिक पृष्ठभूमि से संबंध रखते हो, वे सब समान माने जाएँगे। लेकिन इसके बावजूद भी हम यह नहीं कह सकते कि असमानता खत्म हो गई है। यह खत्म नहीं हुई है, लेकिन फिर भी कम से कम भारतीय संविधान में सब व्यक्तियों की
समानता के सिद्धांत को मान्य किया गया है।
जहाँ पहले भेदभाव और से लोगों की रक्षा करने के लिए कोई कानून नहीं था, अब अनेक कानून लोगों के सम्मान तथा उनके साथ समानता के व्यवहार को सुनिश्चित करने के लिए मौजूद हैं।
दुर्व्यवहार।
बच्चों, समानता को स्थापित करने के लिए संविधान में जो प्रावधान हैं उनमें कुछ निम्नलिखित हैं। प्रथम, कानून की दृष्टि में हर व्यक्ति समान है। इसका तात्पर्य यह है कि हर व्यक्ति को देश के राष्ट्रपति से लेकर कांता जैसी घरेलू कामों की नौकरी करने वाली महिला तक सभी को एक ही जैसे कानून का पालन करना पड़ता है। दूसरा, किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धर्म, जाति, वंश, जन्म स्थान और लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। तीसरा, हर व्यक्ति सार्वजनिक स्थानों पर जा सकता है, जिनमें खेल के मैदान, होटल, दुकानें और बाजार आदि सम्मिलित हैं। सब लोग सार्वजनिक कुओं, सड़कों और नहाने के घाटों का उपयोग कर सकते हैं। चौथा, अस्पृश्यता का उन्मूलन कर दिया गया है। बच्चों, शासन ने संविधान द्वारा मान्य किए गए समानता के अधिकार को दो तरह से लागू किया है। पहला, कानून के द्वारा और दूसरा, सरकार की योजनाओं व कार्यक्रमों द्वारा सुविधाहीन समाजों की मदद करके। बच्चों, भारत में ऐसे अनेक कानून हैं जो व्यक्ति के समान व्यवहार प्राप्त करने के अधिकार की रक्षा करते हैं। कानून के साथ साथ सरकार ने उन समुदायों जिनके साथ सैकड़ों वर्षों तक असमानता का व्यवहार हुआ है, उनका जीवन सुधारने के लिए अनेक कार्यक्रम और योजनाएँ लागू की हैं। ये योजनाएँ यह सुनिश्चित करने के लिए चलाई गई हैं कि जिन लोगों को अतीत में अवसर नहीं मिले, अब उन्हें अधिक अवसर प्राप्त हों।
इस दिशा में सरकार द्वारा उठाया गया एक कदम है मध्याह्न भोजन की व्यवस्था। इस कार्यक्रम के अंतर्गत सभी सरकारी प्राथमिक स्कूलों के बच्चों को दोपहर का भोजन स्कूल द्वारा दिया जाता है। यह योजना भारत में सर्वप्रथम तमिलनाडु राज्य में प्रारंभ की गई और 2001 में उच्चतम न्यायालय ने सभी राज्य सरकारों को इसे अपने स्कूलों में छः माह के अंदर आरंभ करने के निर्देश दिए। इस कार्यक्रम के काफ़ी सकारात्मक प्रभाव हुए। बच्चों, दोपहर का भोजन मिलने के कारण गरीब बच्चों ने अधिक संख्या में स्कूल में प्रवेश लेना और नियमित रूप से स्कूल जाना शुरू कर दिया। इस कार्यक्रम से जातिगत पूर्व आग्रहों को कम करने में भी सहायता मिली है। स्कूल में सभी जातियों के बच्चे साथ साथ भोजन करते हैं। कुछ स्थानों पर भोजन पकाने के लिए दलित महिलाओं को काम पर रखा गया है। भोजन कार्यक्रम ने निर्धन विद्यार्थियों की भूख मिटाने में भी सहायता की है, जो प्राय खाली पेट स्कूल आते हैं और इस कारण पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते थे। बच्चों, शासकीय कार्यक्रम अवसरों की समानता बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। कानून बन जाने के बाद भी कुछ लोग इन्हें समान समझने से इनकार कर देते हैं। इसका मुख्य कारण यह है कि दृष्टिकोण में बहुत धीरे धीरे परिवर्तन आता है। कुछ लोग यह मानते हैं कि भेदभाव का व्यवहार कानून के विरुद्ध है। फिर भी वे जाति, धर्म, अपंगता, आर्थिक स्थिति और महिला होने के आधार पर लोगों से असमानता का व्यवहार करते हैं। बच्चों, वर्तमान दृष्टिकोण को बदलना तभी संभव है जब लोग यह विश्वास करने लगें कि कोई भी कम नहीं है और हर व्यक्ति सम्मानजनक व्यवहार का अधिकारी है। बच्चों, आप सोच रहे होंगे कि हमारा भारतीय लोकतंत्र ही ऐसा है जहां असमानता का अस्तित्व है और जहां समानता के लिए संघर्ष जारी है। बच्चों, संसार के अधिकांश लोकतंत्र विदेशों में समानता के मुद्दे पर विशेष रूप से संघर्ष हो रहे हैं।
संयुक्त राज्य अमेरिका में अफ्रीकी अमेरिकन लोग जिनके पूर्वज गुलाम थे और अफ्रीका से लाए गए थे, आज भी अपने जीवन को मुख्य रूप से असमान बताते हैं। 1950 के अंतिम दशक में अफ्रीकी अमेरिकियों को समान अधिकार दिलाने के लिए आंदोलन हुआ था। इससे पहले अफ्रीकी अमेरिकियों के साथ संयुक्त राज्य में बहुत असमानता का व्यवहार होता था और कानून भी उन्हें समान नहीं मानता था। उदाहरण के लिए, बस से यात्रा करते समय उन्हें बस में पीछे बैठना पड़ता था या जब भी कोई गोरा आदमी बैठना चाहे, उन्हें अपनी सीट से उठ जाना पड़ता था। रोजा पार्क्स एक अफ्रीकन अमेरिकन महिला थी। एक दिसंबर 1955 को दिन भर काम करके थक जाने के बाद बस में उन्होंने अपनी सीट गोरे व्यक्ति को देने से मना कर दिया। उस दिन से अफ्रीकी अमेरिकियों के साथ असमानता को लेकर एक विशाल आंदोलन प्रारंभ हो गया, जो नागरिक अधिकार आंदोलन कहलाया। 1964 के नागरिक का अधिकार अधिनियम ने नस्ल, धर्म और राष्ट्र मूल के आधार पर भेदभाव को निषेध कर दिया। इसने यह भी कहा कि अफ्रीकी अमेरिकन बच्चों के लिए सब स्कूलों के दरवाजे खोले जाएँगे और उन्हें उन अलग स्कूलों में नहीं जाना पड़ेगा। इतना होने के बावजूद भी अधिकांश अफ्रीकी अमेरिकन गरीब हैं।
अधिकतर अफ्रीकी अमेरिकन बच्चे केवल ऐसे सरकारी स्कूलों में प्रवेश लेने को ही समर्थ रखते हैं जहाँ कम सुविधाएँ हैं और कम योग्यता वाले शिक्षक हैं।
जबकि गोरे विद्यार्थी निजी स्कूलों में जाते हैं या उन क्षेत्रों में रहते हैं जहाँ के सरकारी स्कूलों का स्तर निजी स्कूलों जैसा ही ऊँचा है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 15 के अंश। धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध। राज्य किसी नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा।
कोई नागरिक केवल धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्मस्थान या इनमें से किसी के आधार पर दुकानों, सार्वजनिक भोजनालयों, होटलों और सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों में प्रवेश या पूर्णतः या भागतः राज्य निधि से पोषित या साधारण जनता के प्रयोग के लिए समर्पित कुओं, तालाबों, स्नान घाटों, सड़कों और सार्वजनिक समागम के स्थानों के उपयोग के संबंध में किसी भी निर्योग्यता, दायित्व, निर्बंधन या शर्त के अधीन नहीं होगा।
बच्चों, किसी भी देश को पूरी तरह से लोकतंत्र नहीं कहा जा सकता। हमेशा से ही ऐसे समुदाय और व्यक्ति होते हैं जो लोकतंत्र को नए अर्थ देते हैं और अधिक से अधिक समानता लाने के लिए नए नए सवाल उठाते हैं। इसके केंद्र में वह संघर्ष है जो सब व्यक्तियों को समानता और सम्मान दिलाने का पक्षधर है। बच्चों, इस पुस्तक के बाकी अध्यायों में आप पढ़ेंगे कि किस तरह समानता का प्रश्न भारतीय लोकतंत्र में हमारे दैनिक जीवन के विभिन्न पहलुओं को प्रभावित करता है। बच्चों, अब आपने इसमें क्या समझा उसके आधार पर हम कुछ प्रश्न आपसे पूछेंगे। स्कूल में दोपहर को भोजन देने की योजना सर्वप्रथम कहाँ शुरू हुई? बहुविकल्पी हैं, चार उत्तर दिए जाएँगे, आपने एक बताना है। तमिलनाडु, बिहार, दिल्ली, महाराष्ट्र। तो आप जानते ही हैं कि ये भोजन वाली जो मिड डे मील वाली जो योजना है वो सबसे पहले तमिलनाडु में शुरू की गई। अमेरिका में धर्म, नस्ल और राष्ट्रीय मूल के आधार पर भेदभाव का निषेध कब हुआ? इसमें आपको साल बताना है। उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ बानवे। तो आपने अभी सुना होगा, तो इसका उत्तर है उन्नीस सौ चौंसठ। प्रश्न नंबर तीन, भारत के किस अनुच्छेद में धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद प्रतिषेध हुआ? तो आपने उसमें अनुच्छेद का नाम बताना है कौन सा है। सोलह, सतारह, चौदह, पंद्रह। तो ये बात अनुच्छेद पंद्रह में कही गई है। भारत सरकार ने विकलांगता अधिनियम कब स्वीकृत किया था? तो इसके ऑप्शन है उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ बानवे। तो इसका आंसर हुआ उन्नीस सौ पचानवे। अब अंतिम प्रश्न है, लोगों के साथ असमानता का व्यवहार क्यों होता है? नंबर एक, जाति लिंग के आधार पर, ऊंच नीच के आधार पर, धर्म के आधार पर या सभी। तो आंसर आपने जब किताब पढ़ी, लेसन को पढ़ा, तो उसमें आपने देखा कि कई ऐसी बातें थी, तो इसका मतलब ये सारी चीजें हैं जिसके आधार पर भेदभाव किया जाता है, तो इसका ऑप्शन होगा सभी। तो इसी के साथ हमारा जो ये पाठ है समाप्त हुआ। धन्यवाद।